नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, अब से चंद मिनट पहले भारत ने अग्नि फाइव आईसीबीएम यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कर लिया है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि अग्नि फाइव को हम सेना में शामिल कर चुके हैं, उसके बावजूद आज इसका परीक्षण क्यों किया गया, ये भी मैं आपको बताऊंगा। अग्नि फाइव की क्या खासियतें हैं, क्या की फीचर्स हैं, ये भी बताऊंगा। साथ ही अग्नि फाइव का ये टेस्ट इतना ज़्यादा अहम क्यों माना जा रहा है भारत के लिए, सब कुछ बहुत ही आसान भाषा में बताऊंगा। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को तुरंत शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन पर नजर डालिए, भारत ने आज यानी कि 27 अक्टूबर 2021 को शाम को साढ़े सात बजे अग्नि फाइव का एक परीक्षण किया था और ये परीक्षण पूरी तरीके से सफल रहा है। लेकिन भारत ने इसका परीक्षण क्यों किया ये जानना है हमें, क्योंकि अग्नि फाइव ऑलरेडी भारतीय सेना में शामिल कर ली जा चुकी है। तो इसको लेकर दो तीन कारण बताए जा रहे हैं। पहला ये कि हाल ही में खबर आई थी कि चीन ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया है। हालांकि चीन का वो परीक्षण फेल था। इसके अलावा भी चीन भारत के खिलाफ लगातार लद्दाख की सीमा पर नए नए हथियार तैनात कर रहा है। तो ऐसे में चीन को काउंटर करने के लिए और चीन को प्रेशर में लाने के लिए अग्नि फाइव का परीक्षण जरूरी था, क्योंकि अग्नि फाइव एक ऐसा हथियार है भारत का जो पूरे चीन को कवर करता है। जी हाँ, अग्नि फाइव की कैपेबिलिटी यही है कि ये चीन में कहीं पर भी हमला कर सकता है, क्योंकि इसकी रेंज है 5000 किलोमीटर, जो ऑफिशियल रेंज है, और इस 5000 किलोमीटर यानी कि पूरा का पूरा चीन इसमें आ जाता है। हालांकि चीन आरोप यह लगाता है कि इसकी रेंज 8000 किलोमीटर है। भारत इसकी रेंज कम करके इसलिए बताता है कहीं यूरोपियन देश डर ना जाएं। तो ये बात खुद चीन क्लेम कर रहा है, यानी कि आपका दुश्मन। तो आप खुद समझ सकते हैं इसकी कैपेबिलिटी। इसके अलावा तीसरा कारण यह है कि कुछ रिपोर्ट आई थी कि भारत अग्नि फाइव का एम I R V यानी कि मल्टीपल इंडिपेंडेंट री एंट्री व्हीकल के साथ में परीक्षण करेगा। अब एम I R V क्या है, तो देखिए ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। एक मिसाइल है जो नॉर्मल मिसाइल है जिसमें एम I R V नहीं है। वो क्या करेगी, आपने यहाँ से छोड़ी मिसाइल दुश्मन देश के शहर पर गिरेगी, उसे तबाह कर देगी, ठीक है। लेकिन एम I R V के साथ क्या होता है कि मिसाइल एक ही है लेकिन उस पर वारहेड एक से ज़्यादा होते हैं, मान लीजिए पाँच होंगे या दस होंगे। अब वो क्या करेगा, मिसाइल पहले ऊपर जाएगी, वहां से जो दस के दस वारहेड है उन्हें रिलीज कर देगी और वो दस वारहेड को आप अलग-अलग दिशाओं में दुश्मन देश के अलग-अलग शहरों पर एक साथ गिरा सकते हैं। यानी कि मिसाइल एक ही है लेकिन हमले वो दस कर सकती है और इसीलिए एम I R V मिसाइलों को दुनिया में सबसे घातक माना जाता है। लेकिन अभी तक, क्योंकि एक घंटे पहले ही टेस्ट हुआ है, अभी तक इस पर कोई कंफर्मेशन नहीं आई है। जैसे ही आएगी मैं आपको इंस्टाग्राम पर या Twitter पर दे दूंगा कि भारत ने एम I R V के साथ परीक्षण किया है या नहीं किया है। आप मुझे instagram या Twitter पर फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में दोनों के लिंक है। तो ये तो थी कारण। अब जान लेते हैं कुछ खास बातें। सबसे पहले ये मिसाइल की स्पीड होती है लगभग 24 मैक। जी हाँ, हाइपरसोनिक रफ्तार से पांच गुना ज्यादा। लेकिन ये मिसाइल टर्मिनल फेज में इस स्पीड को हासिल करती है, यानी कि एक मिसाइल उड़ी और उड़ने के बाद वो वापस जब जमीन पर आएगी, अपने दुश्मन के ऊपर गिरने को होगी, उस टाइम पर ये हासिल करेगी 24 मैक की रफ्तार। और इसीलिए हम इसे हाइपरसोनिक मिसाइल नहीं कह सकते। दूसरा, हाइपरसोनिक मिसाइल में एक अंतर ये होता है कि वो स्पीड के साथ साथ मैनूवर कर सकती है, रास्ता बदल सकती है। ये ऐसा है कि एक बार बाण छोड़ दिया तो दुश्मन के ऊपर गिरेगा ही गिरेगा, आप इसे फिर नहीं मोड़ सकते। और जो ये मिसाइल है ये थ्री स्टेज रॉकेट से बनी हुई है, जिसकी वजह से जो इसकी रेंज है वो अल्टीमेट हो जाती है। भारत कहता है जरूर कि इसकी रेंज 5000 किलोमीटर तक ही है, लेकिन लगभग सभी लोग जानते हैं अनऑफिशियली इसकी रेंज इजीली 8000 किलोमीटर को क्रॉस कर सकती है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि इसकी जो रेंज है वो 10,000 किलोमीटर से भी ज़्यादा है। ऐसे में भारत इसकी मदद से दुश्मन को सरप्राइज करने में भी सक्षम है। और इसीलिए अब देखने वाली बात यह है कि इस पर चीन का क्या रिएक्शन आता है। जो भी होगा मैं आपको तुरंत वीडियो बनाकर सूचित करूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिलहाल वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.